प्रेगनेंसी चेक करने में देरी क्यों नहीं करनी चाहिए प्रेगनेंसी का सबसे एहम लक्षन माना जाता है लेकिन जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी दो चार दिन उपर नीचे हो जाते हैं उनके लिए प्रेगनेंसी मिस होना आम बात होती है परन्तु यदि महिला के periods आके पिछे नहीं होते periods आने से पहले body में कुछ अलग से लक्षन महसूस होते हैं तो महिला को periods मिस होने के एक या दो दिन बाद ही pregnancy चेक कर लेनी चाहिए और उसमें बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए अब आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसे क्यों कह रही हैं तो आईए इस विजियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि जिसकी वज़ा से महिला को pregnancy चेक करने में देरी नहीं करनी चाहिए पहली बार ऐसा हुआ हो या पहली pregnancy हो यदि महिला को पहली बार periods मिस हुए हूँ या शादी के बार पहली बार ऐसा हुआ हो तो महिला को periods मिस होने के एक या दो दिन बाद ही pregnancy टेस्ट कर लेना चाहिए और यह है टेस्ट सुभा के पहले urine से करना चाहिए क्योंकि सुभा के पहले urine में HCG हर्मोन की अधिकता जादा होती है और सही परिणाम आने के चांस भी अधिक होती है ऐसा भी हो सकता है कि आपको उस दिन pregnancy positive ना आए तो ऐसे में आपको अगले दिन दोबार टेस्ट करना चाहिए क्योंकि यदि शादी के बाद ऐसा पहली बार हुआ है तो यह pregnancy महिला के लिए बहत खास होती है और जितनी जल्दी pregnancy confirm होती है उतना ही जल्दी treatment भी शुरू होता है उम्र के बढ़ने के कारण उम्र बढ़ने के बाद यदि आपकी periods मिस हुए हैं तो भी आपको pregnancy test जल्दी से जल्दी करना चाहिए क्योंकि यदि आप baby चाहती है तो शुरुआत से ही आपको सही treatment मिले और उम्र बढ़ने के कारण pregnancy में किसी तरह की कोई complications ना आए इसके लिए आपको pregnancy test जल्दी से जल्दी करना चाहिए बहुत मुश्किल से pregnancy की उमीद नजर आई हो कुछ महिलाओं की बहुत कोशिश के बाद भी मा बनने की इच्छा पूरी नहीं होती ऐसे में कभी किसी महीने में आपको ऐसा लग रहा है कि आपके मा बनने के chances हैं और उपर से आपके periods भी मिस हो जाते हैं तो आपको जरा भी देरी ना करते हुए तुरंत pregnancy test कर लेना चाहिए पहले गर्पात हो चुका हुए यदि महीला का गर्पात हुआ है और महीला ऐसा सोच रही है गर्पात के कारण उनका मासिक चक्र एनियमित हुआ है और periods आने में ज़्यादा देरी हो गई है तो महीला को इस लक्षन को अंदेखा ना करते हुए जल से जल pregnancy test कर लेना चाहिए क्योंकि कई बार गर्पात के बाल सम्मद बनाने से साथ के साथ ही गर्प ठहर जाता है और ऐसे में दुबारा गर्पात ना हूँ इसके लिए आपको शुरुआर से ही साथानी बरतनी चाहिए प्रेगनेंसी की शुरुआर से ही अच्छा treatment हो हर महीला यही चाहती है कि गर्पावस्था के दोरान मा और बच्चा दोनों स्वस्थ रहे और इसके लिए periods मिस होने के बाल आपको तुरंद प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए ताकि यदि आप प्रेगनेंट है तो आपको जल से जल प्रेगनेंसी का treatment मिल सके जिससे आप और आपका बच्चा दोनों स्वस्थ रहे तो यह है कुछ कारण जिनकी वज़ा से महीला को प्रेगनेंसी चेक करने में तेरी नहीं करने चाहिए यदि आपके periods भी आगे पीछे होते हैं और कभी ज़्यादा दिनों के लिए आगे बढ़ जाते ही तो आपको भी से अंदेखा नहीं करना चाहिए क्योंकि कई बार ऐसा होने का कारण फ्रेगनेंसी भी हो सकती है तो दोस्तों अगर आपको भी कोई इससे समंदी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं फिर मिलेंगे नई वीजियो के साथ नए टोपिकर